Twitter पर बिहार एसएससी के खिलाफ चल रहा है मुहिम, अभ्यर्थी प्रथम इंटर स्तरीय काउंसलिंग की मांग कर रहे हैं। नमस्कार, आप मुँह मीडिया देख रहे हैं, मैं हूं परमवीर सिंह। देखिए, बिहार एसएससी के खिलाफ Twitter पर अभ्यर्थियों ने मुहिम छेड़ रखा है और अपनी आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं। अभ्यर्थियों की मांग है कि जो प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा की काउंसलिंग तुरंत कराई जाए और इसके साथ ही काउंसलिंग में ढाई गुना अधिक अभ्यर्थियों को शामिल किया जाए। इसी मांग को लेकर लगातार Twitter पर जो अभ्यर्थी हैं वो सवाल खड़े कर रहे हैं और बिहार एसएससी से मांग कर रहे हैं। आपको बता दें कि इससे पहले भी मंगलवार को अभ्यर्थियों ने बिहार एसएससी के ऑफिस के बाहर हंगामा किया था। हंगामा इतना बढ़ गया कि पुलिस बल को तैनात किया गया और जो बिहार एसएससी के अधिकारी हैं उनसे छात्रों की मुलाकात भी कराई गई, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला। इसके बाद बिहार एसएससी के अभ्यर्थियों ने Twitter पर अपनी मुहिम छोड़ रखी है। यह एक पोस्ट देखिए, दीपक कुमार हैं, ये बिहार एसएससी के अभ्यर्थी है। इन्होंने हैशटैग क्लियर BSSC वैकेंसी तेरह हज़ार एक सौ बीस पोस्ट को लेकर आ, पोस्ट किया है और उन्होंने लिखा है कि please release counselling schedule as soon as a possible. और उन्होंने मांग किया है कि ढाई गुना अधिक अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में बैठने की अनुमति दी जाए, इसके साथ ही जल्दी ही काउंसलिंग कराया जाए। अब पूरा मामला क्या है हम आपको बताते हैं। 2014 में प्रथम इंटरीय स्तरीय परीक्षा को लेकर बिहार एसएससी ने फॉर्म निकाला और फॉर्म भरने के बाद दो साल छात्रों को इंतजार करना पड़ा। 2016 में बिहार एसएससी ने परीक्षा लिया, जो प्रथम परीक्षा होता है प्रवेश का, उन्होंने एग्ज़ाम लिया, लेकिन पेपर लीक हो गया। पेपर लीक होने के बाद काफ़ी बवाल हुआ, जिसको लेकर इस एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया गया। जिसके बाद फिर 2018 में प्रारंभिक परीक्षा बिहार एसएससी के द्वारा आयोजित किया गया, लेकिन दो साल फिर अभ्यर्थियों को इंतजार करना पड़ा कि रिजल्ट आ जाए। आखिरकार फिर पटना हाईकोर्ट में यह मामला चला गया। फिर पटना हाईकोर्ट के आदेश पर मुख्य परीक्षा का आयोजन 2020 में किया गया है। 2020 के बाद अब रिजल्ट भी जारी कर दिया गया है और रिजल्ट के बाद काउंसलिंग की मांग की जा रही है। जो अभ्यर्थी हैं वो लगातार कह रहे हैं कि हम 2014 से इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन 2014 से आज 2021 भी हो गया, लेकिन अभी तक छात्रों का काउंसलिंग नहीं हुआ है। इसी को लेकर अभ्यर्थी काफ़ी गुस्से में हैं और लगातार अपनी आवाज़ सोशल मीडिया के माध्यम से उठा रहे हैं और सरकार के पास पहुंचा रहे हैं। अब देखना होगा कि इस मुहिम के बाद बिहार एसएससी क्या कुछ करती है, क्या छात्रों की मांग मानते हुए बिहार एसएससी तुरंत काउंसलिंग कराएगी और ढाई गुना अधिक अभ्यर्थी को काउंसलिंग में शामिल करेगी। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर ले। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। आप क्या सोचते हैं इस बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.